नमस्कार मैं दिव्या स्वागत है आपका अचके इस वीडियो में इन दिनों एक खबर वाइरल हो रहा है जिसमें दावा किया जा रहा है कि नई सिक्षा नीती के तहत खत्म हो जाएंगी दस्विंग की बोर्ट पर इक्छाय तो आईए जानते हैं इस वाइरल दावे की सच्चाई कई बार सोसल मेडिया पर हमें ऐसी वाइरल खबरे देखने को मिलती हैं जो हमारे जीवन से जुरा और काफी मैत्वपूर्ण होता है इन खबरों को देख कर हम घबरा जाते हैं अजानक से सोसल मेडिया के माध्यम से पत फरवर्ड भी कर दिया ठीक एक और ऐसी ही उरती फिरती खबर हम तक भी आई हैं इस खबर को देख कर पता चला कि कई लोगों के बीच इस बात की चर्चा चल रही थी कि दसवी बोर्ड की परिक्चाब खत्म कर दी जाएंगी दरसल वाइरल हो रहे इस खबर में इस बात का दावा भी किया जा रहा है हालांकि बच्चों के सिक्षा से जुराया बहुत ही समवेदन सील मैसेज है खासकर दस्वी बोर्ड को लेकर इस तरह के दावे बच्चों और उनकी माता-पिता को भी परिसान कर सकते हैं इस तरह के मैसेज उनके भविस्से को भी प्रभावित कर सकते हैं आई अब आपको बताते हैं कि आखर यह खबर आई कहां से है और आखिर इस खबर की सच्चाई क्या है दरासल सोचल मीरिया पर वाइडल हो रही यह खबर एक लेटर के माध्यम से फैली है इस लेटर में सबसे उपर यह लिखा गया है कि नई सिक्षा नीती को के कैबिनेट ने अपनी स्विक्रिती प्रदान कर दी है आज केंजे सरकार की कैबिनेट की स्विक्रिती के बाद 36 साल बाद देश में नई सिक्षा नीती लागू हो गई है सरकारी नीजी डीम्ड सभी संस्थाओं के लिए होंगे समाननिया और फिर नीचे माननिया सक्षा म मंत्री भारत सरकार इस लिटर में साफ बताया गया है कि दावा किया जा रहा दस्वी बोर्ड और एंफिल को बंद करने के लिए केंद्रे कैमिनेट की तरब से मंजूरी प्रधान कर दी गई है और यह खबर सभी सरकारी स्कूल कॉलेज हो या नीजी हो या फिर डीम हर जगा स करने का कोई फैसला नहीं लिया गया है दस्वी के बोर्ड को खत्म करने की या खबर पूरी तरह से फर्जी और भ्रामक है ज़िए आपके पास भी इस तरह की खबरे आ रही है तो उसे आगे फॉर्वर्ड करने से बचे साथ ही जिसने भी आपको यह मैसेज भेजा है उसे खबर की सचाई बताते हुए इस वाइरल खबर को फॉर्ड वर्ड करने से मना करें आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद